नमस्कार दोस्तों आप सभी का श्वाकत है हमारी यूटूब चैनल में तो देखो आज जो हम प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं इस प्रोजेक्ट में हम आपको बताएंगे कि पासवर्ट का कंसैट आपको हम मेल भी करेंगे गल कोनडे ticket सबसे फ्रोजेट करेंगे और लॉगın फर्म भी बनायेंगे और वाढ़ेंगे पासवर्ट को कैसे हम अपडेट करेंगे थीकि है बदलना चाहा तो आपको आप दल सकते हो तो चलब हम सबसे पहले चाह एंब हम यह आप ही जो हम प्रोचेक्ट क्रेट करने वाले हैं वो होगा आपका शी शार्प में होगा तो सबसे पहले हम एक प्रोचेक्ट क्रेट करेंगे अब यहां पर आपको प्रोचेक्ट सी शार्प में बनाना है तो यहां पर क्या सब्सक्राइब करेंगे यहां पर आएंगे या फार्गट पासवर्ड आप कोई भी नाम दे सकते हो और यहां पर करेंगे एड़ यहां पर हम क्या करेंगे अभी इसकी हम डिजाइनिंग कर लेते हैं पहले तो चलेंगे हम वीव में आएंगे यहां से हमें चाहिए टूल बॉक्स तो टूल बॉक्स पर क्लिक किया हमारा गप हाई इस फम को जबनेते हैं अभ यहां पर आप क्लेना दो टेक्स्ट वाक्स लेने हैं और डो लेबल कंट्रॉल तो हमраш दो लेबल कंतूल ले है लिया यह यह Your moving हम देंगे दो टेक्स्ट बॉक्स तो यहां से लेंगे दो टेक्स्ट बॉक्स कंट्रूल ओके दो टेक्स्ट बॉक्स कंट्रूल हमने आपे ले लिया है अब हम क्या करेंगे यह जो लेबल कंट्रूल है इनके टेक्स प्रपर्टी को चेंज करेंगे तो टक्स मेंको देना है इस यूसर निम और यहाँ के फॉण्ट को प्लू सब्स्विक करेंगे इस तरीकी से हम लिए करेंगे कहाँ पाइंगे और फॉंट को चेंज करना है और इसका जो टैक्स पॉपर्टी वी होगा वहां कर देंगे पास्वर्ड अब यहां पर में पसके हैं दो हैं text box आप देख सकते हो इससे टू text box तो जो पहलाotta text box होगा this text box का हम जो name है यह change कर देंगे ताक्या हम आसानी हो आसानी से हम this text box को understand कर सकें तो इस इस user name और जो यह होगा यह आपको हो जाएगा it's txt password ठीक है पास्ट लेग दिया यह पासवर्ड यह हो गया अब हम एक काम यह करेंगे यह जो इसका बैक्राउंड को रहे फॉर्म का हम बैक कलर चेंज करेंगे तक कि थोड़ी सी विजबिल्टी मिले ओके यह सही लग रहा है अब य केटक्टरॉलल लेना है इस तरफ लिचा की तरफ और एक हम लेंगे बटन कट्रोल तो बटन होगा अमारा बिसिकली होगा आपका copy login के लिएं तो इसका टैक्स पर्करफटी होगा button का आपको चेंज करना यहां पर आजते हैं और यहां पर इसे क्या करेंगे नीचे आप आओगे तो यहां पर आपको मिलेगा यहां पर आपको मिलेगा यह अंडरलाइन आपको टू कर देना है ठीक है यह नहीं करेंगे जो हमरा करसर होगा पूजिशन हम चेंज करेंगे तो इसी दर करसर डिफॉल्डे टेफॉल्ट न करके यहां पर हम हैंट का सेंपल लगा देंगे तब यह असान हो जाएगा तो जब आप यहां पे एक कर्चल ले आओगे तो यह hand customer बन जाएगा, okay, so this is the simple login form, और एक label हम और यहां पर यहां पर ले लेते हैं, यहां पर इसे हम copy कर लेंगे, और यह जो label होगा, इस label का हम यहां पर text change करेंगे, this is login form, ठीक है, यहां फिर इसे हम देते हैं, it is the user login form, यह कर कर देते हैं, white, very good, और font size हमने आपे इसका बढ़ा दिया है, and, okay, तो गैस, यह आपका user login form, और यहां पर अब देऊ सकते हो, आपके सामने यह design है, यह हो चुका है, तो इस design के बाद हम क्या करेंगे, एक हमें एक नया form यहां पर add करना पड़ेगा, तो right click करेंगे, add new item पर करेंगे, यहां से एक window format करेंगे, यह जो window form होगा, इसका नाम हम करेंगे, send verification code या send OTP, कुछ भी दे सकते हो, तो यहां पर दे सकते है, it's, send code नाम दे दिया, मैंने अभी के लिए इसका, okay, तो इसका नाम दे दिया, मैंने send code, अब यहां पर करना क्या है, यहां पर भी आपक लेना, basically, आपको लेना है, दो level control, एक label, और यह जो label होगा, पहले तो हम इसका font change करेंगे, okay, तो एक label लिया, इसी label को copy कर लेंगे, एक दूसरा label हमारे पसा आगया, अब हम लेंगे इसके लिए, text box, तो एक text box अब यहां पर लगाएंगे, और इसी text box को copy करके, यहां पर okay, थोड़ी सी विजुल्टी दीखे है हमें, तो यह जो पहला होगा, label, तो सबसे पहले label का हम चलेंगे, text change करेंगे, और यहां पर हम लेंगे एक बटन, तो यहां से उठाएंगे, हम एक बटन यहां पर लगाएंगे, और यह जो बटन होगा, इसका text यहां पर लिखेंगे send OTP, जो भी OTP अब send करना चाहते हैं, वो, okay, so this is send OTP, यहां पर रग दो कोई दिखकत नहीं है, और एक बटन हम और लेंगे यहां से, तो यही वाला बटन हम कॉपी कर लेते हैं, यह बटन कॉपी किया, इस बटन को यहां पर रखेंगे, और इस बटन का हम जो text होगा, वो ह ठीक है, यहां पर, यहां पर जो आप देखो, लेबल देख रहो हो, लेबल में क्या लिखेंगे, यहां पर हम, यहां पर लिखेंगे, हम, it's the inter verification code, यहां से आपका करोगे, यहां पर आपको अपना email इंटर करना पड़ेगा, और यहां पर send पर क्लिक करोगे, तो आपकी email प अपना password चेंज कर सकते हो, ठीक है, इसके बाद हम क्या करेंगे, एक और हम यहां पर एक format करना है, तो यहां पर आएंगे add window form, अब यहां पर इसका नाम क्या देंगे, इसका नाम देंगे, change password, तो यह मैंने इसका नाम दे दिया, अब यहां पर आपको क्या करना है, आपको यहां पर फिर से लेना है label control, और यह लिया मैंने एक label control, इसे वो copy कर लेंगे, दो label control चाहिए, और इसके बाद हमें चाहिए दो text box, तो एक text box यह रहा, और एक और text box हम लेंगे, मेरे पास मे लेंगे दो text box, ओके, यहां पर, तो यह जो text box है, इस text box का हम यहां पर नाम भी change करेंगे, बट उससे पहले हम label का नाम change कर लेते हैं, label पर आ जाते हैं, और यहां पर text property change करेंगे, लेबल की यहां पर लिखेंगे हम, enter new password, ओके, यह आगे, अब यहां पर आएंगे, यहां प रिखेंगे, it's confirm, ओके, so it's confirm new password, ओके, so यहां पर आप इसे confirm कर सक होगे, new password को, सही है, अब क्या करेंगे, यह जो आपका form है, इस form का हम background color करेंगे, change, ओके, अब यहां से हम लेंगे एक button, तो एक button हमने ले लिया, इस button की help से क्या करना है, आप पासवर्ट को change करना है, ठीके, तो, sorry, यहां पर आ चुके है, अब यहां से आपको क्या करना है, change password, ठीके, यहां से हम अपना password change कर पाएंगे, perfect, तो guys, यह हो गया, अब भी हमें आगे चलना है, इसमें, अब आगे इसमें क्या करेंगे, सबसे बेरे चलनेंगे login form पर, यहां पर आ चुके हैं, यह जो हमारा form है, इस form का color थोड़ा सा जीप सा लग रहा है, इसको भी हम यह वाला कर देते हैं, यह वाला color की कभी, oh my god, ठीक है, तो यह हमारा त्यार हो चुका है, तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम चल चाहते हैं, कि जब मैं इस forget password link पर click करूँ, तो हमारे पास जो, यह send code वाला जो page है, form है, यह form open होते हैं, यहां पर करेंगे, हम double click करेंगे, इस पर label पर, तो यहां पर आप दे सकते हैं, label का clickment आ चुका है, ठीक है, तो यहां पर हम क्या करेंगे, हमारे पास जो, दूसरा जो page है, मैं चाहता हूँ, कि यह send code वाला जो page है, यह code हमारा, यहां पर open होता है, तो आएंगे, इस label का clickment पर, यहां पर हम create करेंगे, इस form का object, create करेंगे, इसका नाम तेंगे, send code is equal to, यहां पर आपको लिखना है, it's new, new, send code, okay, so यह लिखा मैंने, clicking यहां पर, this dot, hide, and उसके बाद आपको क्या करना है, sc dot show, इसको आपको show कर लेना है, ठीक है, यहां पर click किया, आप इसे run करोगे, तो क्या होगा, सबसे पहले, आपका login form आएगा, आपके सांथ, login form आगया, अब अगर आप यहां पर फाल्गेट पास्वर्ट पर click करोगे, तो यहां से आपको क्या करना, अपना email इंटर करना है, और इस पर click करोगे, तो आपके email पर OTP चली जाएगी, फिर आपको यहां पर जो भी OTP होगा, आप यहां पर इंटर करना है, verify कर देना है, तो यह हो गया, अब हम नाम है, आपका send code form, इस form पर आएंगे, यह जो आप देख रहे हो, इस control का नाम हमें करना है change, यह आपका होगा, txt email, ओके, यह आपका email हो जाएगा, और यह जो आप देख रहे हो, इसका हम नाम दे देते हैं, txt otp, ठीके, या txt verify code, ठीके, यह हो ग जैसे, इसे कर देते हैं, send otp, btn send, ओके, यह कर दिया, और इसे कर देते हैं, btn verify, btn verify, ठीके, तो यह आपका हो गया, इस तरी के साब देख चेंज कर लेंगे, अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर जो हमारे पास, यह जो form है, इस form पे आपको करना है, चाहे तो आप इस button पे double click करो, ठीके, जो send otp है, इस button पे करेंगा double click, इस button का click point आ जाएगा, अब इस click point से पहले हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर topic पले, सबसे पहले कुछ name is space add करने है, एड कर लेते हैं, using system dot data, ओके, यह औरडी है यह यहाँ पर, तो using system dot हम यहाँ पर add करने वाले है, net, जिसके help से हम otp जो है, उस send कर सके हैं, और एक और लेंगे, using system dot, एक लेते हैं, यहाँ से net dot, आपके पास होगा mail, ठीके, इन दोनों की help से हम क्या करना हैं, user को email भेज सकेंगे, अब यहाँ पर हम आजाते हैं, यहाँ पर top पर आएंगे, यहाँ पर हमें create करना है, string type का एक variable, जिसका नाम होगा, it's a otp code, इसका नाम दे देते हैं, और इसके बाद हम एक variable create करेंगे, public static type का, ठीके, और इसका नाम दे देते हैं, public static string, इसका नाम दे दिया, two, okay, तो यह मने create के लिए, आब हम चलेंगे इस btn send पे, अब btn जो send है आपका, इसके clickmen पे आपको क्या बनाना है, यहाँ पर आपको, यहाँ पर कुछ variable create करना है, तो पहला होगा string, from, यह हो जाएगा एक, यह होगा आपका pass, यह हो जाएगा आपका its message body, okay, तो यह मने बना गया लिए, अब इसके बाद यहाँ पर हम random class का एक object create करेंगे, таких random class का object रृइट करेंगे, यह क्यों create करेंगे, क्यूंकि हमारा OTP होगा, हम अपना OTP कैसे generate करेंगे, ठीक है, यह जो OTP code है, यह कैसे generate करेंगे, तो हमारे पास एक class रिंडम है random, और इसका object create करेंगे, तो और इसी random class की help से हम क्या करेंगे एक random numbers generate करेंगे ठीक है तो हम यहाँ पर कर लेते हैं यहाँ पर लिखेंगे new random अब क्या करेंगे हमारे पास जो OTP code वाला जो variable मेंने बनाया है is equal to is की value कहां से आएगी तो लगाएंगे bracket यहाँ पर आपके बस क्या है random class का object dot जहाँ पर आपको मिलेगा एक next नाम का method अब यहाँ पर आपको अगर आप जितनी भी डिजित की आपने आप OTP कrreate करना चाहते हैं कुछ लोग 5 डिजित की करना चाहते हैं कुछ लोग 6 डिजित की करना चाहते हैं तो मैं छैक चाहता हूं यहाँ से लेके 123 123 and 123 ठीक है 026 यहां पर क्या होगा total 6 digit के होंगे निंबर आपके और जो digit होगे वो 0 से लेके 9 के बीच के होंगे ठीक है तो मैंने यह लगा दिया अब यहां पर बाहर आएंगे यहां पर लिखेंगा total to string क्यों क्यों क्योंकि आपका OTP वाला जो आपका OTP स्ट्रिंग में करना है इसके बार इसके बार हमें क्या क्क आप करेंगे हमारे पास पर mail message नाम का class होगा इसका हम एक object create करेंगे its message is equal to अब गलिकना है new mail message जा गया अब यहां पर क्या करेंगे 2 हमारे पास variable है 2 की value कहा से आएगी यह आएगा अपका it's a txt email जो आपका text box है इसमें जो की value आप दोगे यह होगा कि जिसको भीजना है ठीक है यहाँ से टू का आपके value मिल जाएगा उसको पर हमारे पस एक variable है from from equal to यहाँ पर अब इसकी value कहां से आएगी देखो from मतलब आपको कहां से कहां से email आएगा कहां से ठीक है यह होगा from और यह होगा आपका password तो अभी मैं दोनों को बताता हूं तो जिते की suppose करो अगर आपको किसी को mail भीजना है तो आप क्या करोगे आप जाओगे gmail open करोगे वहाँ पे username इंटर करोगे password इंटर करोगे देन आप login हो जाओगे gmail पे फिर आप gmail के अंदर जाओगे वहाँ पे compose हो जाओगे देन आप अपना email जो भी आप राइट करना चाहते है वो email आप राइट करोगे तो सीब वही task हम यहाँ पे करनेंगे तो from का मतलब है कि जो email जाएगा वो कहां से जाएगा किस की मतलब किसके email से जाएगा किसी न किसी के हम लोग हम यहाँ पर क्या करेंगे हम महलेजे कि हम अपने email से आपको OTP send करेंगे तो यहाँ पर हमें email mention करना होगा उसी email की help से सबको OTP जाएगा तो यहाँ पर आप अपना email यहाँ प कि इंटर करना है तू सकोज मेरे पास एक email id है मैं Чер घेता हूं it's Gmail.com यह कर दिया अब यहां पर क्या ख़़ना आपको इसका Password इंटर करना है ठीक है यहां पर कलिखेंगे इंटर वेर पीजाइगे इंटर एंटर न्यूट पासवर्ड आपको यहां पर और किसके पास जाएगा वो यहां पर जिसका email id अपनी यहां पर इसका इस text box में दे रखा होगा उसको जाएगा ठीक है तो हम क्या करेंगे यह हो गया हमारा अब आगे बढ़ते हैं इसमें यहां पर पासवर्ट दे दिया इसके बाद हमें करना यहां पर message body बनाना पड़ेगा ठीक है कि क्या message हमें mail करना है तो यहां पर हमारा पास जो है message body वाला variable ठीक है message body is equal to अब आपको यहां पर आपका जो भी message भेजना चाहते हो तो वह आपको यहां पर देना होगा तो यहां पर हम दे देते हैं it's simple और आपके पास जो OTP code करके जो आपके पास variable है इस variable में क्या आ गया होगा यहां पर देखो जो randomly एक number generate होगा वह number यहां पर आ जाएगा इस वाले variable में आ जाएगा तो यही variable हम यहां पर दे दे देंगे तो आपके जो message आएगा तो उसमें लिखके क्या आएगा your reset OTP is और इसमें जो value होगी वह आपके यहां पर दिखाया जाएगा ठीक है यह हो गया अब इसके पाद हम क्या करेंगे हमारे पास एक message नाम का एक variable है तो इस message ओके तो message.to.add क्या add करना है इसमें हमें 2 को add कर देना है ठीक है yeah add हो गया,ब यहाँ पर क्या लिखेंगे it's message.from उतलब कंको send करना है किसको send करना है और from मतलब कहां से send करना है ठीक है तो from की value हमें यहां से मिल जाएगी اور to की value जो इस text box में यहां से मिल जाएगी ठीक है, just out from और from कि value कहां से आएगी यहां से आपको मिल जाएगा उसका आप देव सकते हो पासवर्ड ओके यहां से आपको मिल जाएगा कि किस बंदे की email ID सा आपको सेंड करना है अब यहां पर लिखेंगे हम mail message message dot आपको क्या देना है message का body क्या है ठीक है तो message body के लिए हमने यहां पर एक बना रखा है variable इस variable में जो भी value होगी वही हमारा message body होगा फिर हम क्या करेंगे जो हमारा sorry it's a message message dot अब आपके पास क्या होगा subject होगा है okay sorry it's a dot subject अब जो हमारा subject होगा वो क्या होगा subject की value आपको इसी तर इस दे देनी है आपको यहां पर देना है इस पासवर्ड रिसेटिंग कोड ठीक है पासवर्ड को रिसेट या फॉर्ड पासवर्ड कोड आप यह विसा ऐसा भी दे सकते हो तो ऐसा करते हैं इसको हम दे देते हैं इस पासवर्ड कोड यह मैंने दे दिया अब यहां पर क्या करेंगे सेमी कॉल्टम दे देंगे यह हमारा क्या हो गया message subject हो जाएगा अब इसके बाद हमें यहां पर create करना है smtp class का object तो smtp होगा smtp client होगा smtp client और smtp is equal to new smtp client लगाएंगे सेमी कॉल्म और इसके अंदर आपको क्या देना है इसके अंदर आपको यहां पर double dot यहां पर क्या होगा enable SSL ओके तो SSL को enable कर देंगे इसे कर देंगे true यहां आप से मैंने इसे enable कर दिया allow कर रहे हैं कि आप सब्सक्राइब इसके बाद यहां पर smtp dot आपको port भी बताना होगा तो बहुत सारे port हैं by default तो पहले हम default port try करेंगे 587 करके यह port हम try करते हैं फिर smtp dot आपको क्या करना है यहां पर delivery method क्या होगी ठीक है delivery method जो होगा is equal to आपको देना है smtp delivery method ठीक है smtp delivery method एक method डॉट आपको क्या देना है its network के थूए जाएगा अब इसके बाद करतेंगे यहां पर भी से लिखेंगे आप sorry its smtp dot आपको यहां पर देना है credential is equal to यहां पर देंगे new जी credential कैसा होगा it's the okay network credential होगा यह कैसा होगा network credential लगाएंगे bracket अब जब इन network credential होगा तो उसका username email id यूजर नी देना पड़ेगा ठीक है तो हमने बुला from जो email id है इस email id से भीजो और इस email id का password हम आपको यहां पर बता दिया ठीक है तो होगा क्या program क्या करेगा program यह करेगा कि यह जो अपने user email id प्रवाइड किया है इस email id के help email id से login करेगा जो आप password दोगे इस password से login करेगा और इस email id के धुरू जिस भी बंदे को password चाहिए OTP चाहिए उस बंदे को OTP भीज देगा तो बिसिकली हम क्या करें हम एक program बनाए हमने इस program में हमने एक email id प्रवाइड प्रवाइड दे दिया है उस email id प्रवाइड से हम सब को mail भेजेंगे तो अब यह हम पर हो चुका है तो जो catch होगा catch में लगाएंगे bracket इसमें क्या देना है आपको exception जो है ex करके बाहर आएंगे और इसका भी closing अब try block में क्या करना है अगर message send होता है तो यहां समें लिखेंगे smtp.send क्या send करना है हमें हमें करना है send message send करना है ठीक है तो using send method message आपका send हो जाएगा फिर यहां पर आएगा यहां पर यूजर को दे सकते हो, तब यहां पर क्या लिखेंगे कि, यहां पर आप दे सकते हो, आपका जो भी verification code है, ठीक है, या फिर आप यहां पर दे सकते हूं कि, code send successfully, ओके, तो जो आपका code था, वो सकस्पुली यहां पर send हो चुका है, अब क्या करेंगे, अब यहां पर हम सेम यही वाला, यहां पर paste कर देते हैं, यहां पर देंगे message, यहां गार मेरे bracket, semicolon, इसके अंदर क्या देना आपको, ex.message, आपको यह देना है, अगर कोई exception होगा, वो हम यहां पर प्रिंट कर देगा, तो भाई, यह तो था, आपके message को भेजने का code, और अब हम चलेंगे दूसरे page की तरफ, अब हम चलेंगे यहां पर दूसरे button की तरफ स्वरी, अब क्या होगा, जब आप इस button पर click करोगे, तो आपने लिखा यह सब तरा code, आपका email चला जाएगा, जब आपका email चला जाएगा, तो यहां पर बंदा OTP इंटर करेगा, जो भी उसे code मिलेगा, और यहां पर verify करेगा, तो verify पर करेंगा, डबल click, अब यहां पर verify कैसे होगा, तो देखेंगे सबसे फ़र हम रहेंगे, if condition, तो आपके पास क्या है, आपके पास है, it's OTP code, जो आपके पास OTP code है, अगर यह equal to हुगा किसके, अगर यह equal to code.text, अगर इससे क्या हुआ, इसके बराबर हुआ, तो यहां पर आएंगे, .to string में convert करेंगे, इससे, ओके, तो मैंने यहां पर बोला है कि, एक minute यहां पर आगया, और यहां से एक खटेगा, वो आपके यहां पर लगेगा, ठीके, अब सही है, तो मैंने बोला, if जो आपका OTP code, जो है, अगर यह text box verification में, जो value है, उसके बराबर होगा, match करेगा, तो इसका मतलब होगा, कि आपका OTP perfect match कर रहा है, तो यहां पर लिखेंगे, हमारे पास एक variable है, 2, इस variable में, जो भी txt, email id होगा, ठीके, .text, तो इसको हम डाल देंगे, इस 2 वाले variable में, अब यहां पर क क्या करेंगे, हमारे पास है, हमें, हमें, यहां पर करना है, कि जब हम verify करें, जब हम यहां पर OTP enter करके, यहां पर verify पर क्लिक करें, तो हम इस change password पे move कर जाए, ठीके, change password पे move कर जाए, और यहां पर हम अपना password change कर सकें, तो वो कैसे होगा, तो उसके लिए क्या करेंगे यहां पर आप आपको देना है इस आपके change password form का नाम अब इसका एक object create करेंगे इसका to new change password ठीक है फिर क्या करेंगे this.hide फिर आपके पास क्या है cp.show और यह वाला form आपको open हो जाएगा तो हमें क्या करना है उपन हो जाएगा बट अगर ऐसा नहीं होता है तो हम इसमें एक और लगाएंगे condition और यहां पर क्या देंगे यहां पर यह जो हमने यह दिया है इसी को हम कॉपी कर लेते हैं exception को और यहां पर पेस्ट कर देंगे ठीक है not exception यहां पर सिर्फ message पेस्ट कर देंगे की wrong wrong code यहां पर code है वो गलत है कि यहां पर सिर्फ में कॉलम नहीं होगा बस आपको यह code करना है तो यहां पर आपका जो send code जो form था इसका पूरा पूरा code यहां पर हो चुका है अब हम बढ़ते हैं आपके change password की तरफ चेंज पर क्या होगा हमीं बंदी का पूराना password है उसको update करना है अपडेट करना है अपडेट हो जाएगा और क्या करेंगे ना इससे पहले हमें create करना है database करना है ठीक है सबसे पहले हम क्या create करते है database की तो database की लिए अपना जो SQL सर्व database है वो open करेंगे हम, तो guys यहां पर यह मारा database है, अब इसमें आप चाहो तो नया एक database बना लो, या पिर किसी पुराने database में आप कोई भी table create कर लो basically, तो यहां पर देखर में पास बहुत सारे database हैं, तो यह जो coder वाला database है, इसी database में मैं एक table बना लेता हूँ, यहा अच्छा कोई असल लेता है, जिसे table कम हो, तो इसमें चलते हैं, तो इसमें आ जाते हैं, यह जो database है, इसी में हम बनाएंगे table, तो right click करेंगे, और यहां पर new table पर click करते हैं, तो यहां पर क्या होगा, यहां पर में देखर देखर देखर, यूजर email, ओके, data type देखर देखर इस वैर केल, और यह होजाएगा आपका पासवर्ड, ठीक है, यहां पर आगे user email और पासवर्ड, यह भी आपका क्या होगा, इस वैर केल, ओके, और अब हम इसी क्या करते हैं, cloud null, कुछ भी ठीक है, अब हम इसे save कर लेते हैं, ठीक है, यहां पर आते हैं, table कराम क्या देते ह इक टisions टी वील फॉरगेट पासवर्ड ठीकित ओके टी यंदि-ट करेबorta एक है एकमरट इटे टीबоль यह फिल। छापके टीबल का नाम हो गया ओके तो आपका टीबल यहांपर ब्लट क्रेयर हो accessories change चलना को डिए लो टेबल आपका जिरार टेवीन फार्वर पासवर यहां पर एड़ क्लिक करेंगे और चलेंगे एडिक टॉप टुटी में तो यहां पर आज़ते हैं, यहां पर पहला जो देते हैं, its coder, baba, password देते हैं 123, एक दूसरा देते हैं, its admin, password देते हैं, डबल डबल वी, okay, so, ram, password 123, तो यह team मैंने यहां पर record यहां पर insert कर दिया, अब हम से करते हैं close, okay, चलते हैं, विजय स्टूडिय की तरफ, तो guys, हम क्या करेंगे, यह जो आप देख रहो, change password, हम इसके करेंगे, double click, तो यह form का click went आ गया, अब सबसे पहले क्या करेंगे, यहां पर हमें add करना है, कुछ name space, तो इसे हम copy कर लेते हैं, यहां पर paste करेंगे, system.data, यहां पर क्या लिखेंगे, system.data, एक यह हो गया, और एक name space होगा, system.data.sql client, यहां पर लिखना है, अब इसके बाद हमें क्या करना है, यहां पर आपको बनाना है एक variable, तो variable बना लाएते हैं, string type का variable, तो string इसका नाम देते हैं, इसकी username, और यह username पर इसकी value कहां से आएगी, इसकी value आएगी, जो आपका यह send वाला form है, यह जो form है, send code, इस form पे जो आपने एक variable बनाया रखा है, उसका नाम क्या है, एक मिनट में आपको बताता हूँ, to नाम से, इसमें जो code हो, इसमें जो value होगी, वो, तो हम आजाते हैं यहां पे, तो इसे change password, तो यहां पर क्या करना है, हमें, यहां पर करना है, change password जो value आएगी, जाएगी आपके, send code, dot, यहां पर एक variable है, to करके, ठीक, इसकी value होगी, वो, यहां पर आएगा, ओके, अब यहां पर आएगा, यहां पर एक मिनट आते हैं, यह इस पे, डबल क्लिक करेंगे, यहां पर आजाते हैं, फिर से, तो यह दे दिये मैंने, कहां से value आएगी, यहां से value आजाएगी, अब हम चलेंगे, इस पे, बटन की click event पर, यहां पर आगे, बटन की click event पर आ चुके, यहां पर क्या करना है, आपको, जबहर हम एक if condition बनाएंगे, if condition में क्या करना है, हमें क करना है, जब करना है, आक universit 00 people, जब अपर आपको क्या करना है, समसे पहले design भी पी आओ, यहां पर को Quant2 page मैंने, यहीरो text box है, इसका नाम कैया है, इसको दे दिटें इसर निड फैसवर्ट, ठीक हि, और यह जो होगा, इसका नाम किया है, इसका नाम दे देते है, यह है आप आपका confirm password ठीक है यह मैंने देख दिया आप क्या करेंगे यहां पर आजाते हैं अब जो इफ कंडिशन है इसमें क्या लिखेंगे कि जो आपका new password है new password.text अगर equal to confirm password.text अगर ऐसा होता है तो यानि कि आपका जो password आपने चेंज किया है वो सही है फिर यहां पर क्या रिखेंगे sql connection class पा object create करेंगे con is equal to new sql connection और यहां पर आपको क्या देना है connection string का code ठीक है तो जो लोगों को नहीं पता कि connection string का code कैसे हम add करेंगे तो आपके लिए एक special जुगान यहां पर करना पड़ेगा तो क्या करेंगे हम यहां से लेंगे एक combo box ले लेते हैं तो this is the combo box drag and drop करो यहां पर right click करो choose data source पर चलेंगे ठीक है यहां पर आएंगे add new data यहां पर data space select करेंगे next पर करेंगे next अब इसके बाद आपके सामने किस तरी किसी window आएगी ओके तो यहां पर यह करना है आपको new connection पर चलना है अब देखो यहां पर change पर आओगे यहां पर आओगे तो कनेक्ट पर आओगे database इंजन पर क्लिक करोगे तो यह जो नाम देख रहो ना डेल PC यहां पर लिखा भी है server name अब क्या करेंगे यहां पर वही नाम हम प्रेस्ट कर देंगे प्रेस्ट कर दिया okay अब यहां से आपको सब्सक्राइबेस बहुत सारे database है तो फोड़ा साथ loading होने में टाइम लगेगा तो यहां पर आदेदाबेस यह है ठीक है code obama यह database है यहां पर आगए अब क्या करेंगे यहाँ प्रे क्या करेंगे यहां पर प्लस पर यहां पर क्लिक करेंगे तो यह discrimin का code यह पूरा code आपको कर लेना है copy तो इस सैंने किया copy अब इसको आपको cancel कर देना है ठीक है यहां पर आवे इसे भी आपको अंचेक कर देना है और यह जो combo box को delete कर देना है परफेक्ट तो फिर तो चलेंगे बटन के click event पे अब यहां पर जो code आपने copy किया था उसी code को हम यहां पर paste कर देंगे परफेक्ट तो आप यहां पर देख सकते हो यह हमारा connection का code आपके सामने यहां पर है ठीक है यहां पर आदाते हैं डेटाबेस में तो हमने coder बावा यह देख रहे हैं इस वाले database के अंदर एक table बनाया है टेवल का नाम क्या है sql command का object cmd is equal to new sql command और यहां पर आपको क्या देना है आपको देना है query ठीक है हम क्या करने वाले हैं हम यहां पर password को update करेंगे तो यहां पर आपको query दे दी है वो भी update की query और comma के बाद आपको देना है connection ठीक है यह चीज़े करनी है तो query कैसे देंगे आप तो query देंगे बहुत सिंपल है query आपको यहां पर लिखना है आपको करना क्या आपको करना अपडेट तो इटस अपडेट क्या अपडेट करेंगे table का नाम दे दिया ठीक है फिर क्या करेंगे यहां पर आपे करेंगे set क्या set करेंगे out हम set करेंगे password ठीक है password method is going to single quotation double quotation औरrade ниशन और डबल प्लस पासवर्ड कहां से आएगा ई पासवर्ड आपका आएगा यह जो आपका यहां पर जो't है ठीक है इं दोनों में से कोई भी लेलो तो मैं ले लेता हूं आप confirmation वाला लेते हैं ठीक है तो ले लेते हैं इस इस confirmation password.text यह वाला जो text box है इसकी value condition लगाएंगे वेर क्या होगा user email ठीक है user email is equal to single quotation dual quotation and this product ब्ल्स और यहां से आएगा यह आएगा यह आएगा यह ready है अब क्या करेंगे अब इसके बाद को करना है connection को open करना है open हुआ फिर हम यहाँ पर cmd.execute non query को run करेंगे ओके फिर क्या करेंगे connection को कर देते हैं close और उसके बाद आपको एक message आपको यहाँ पर show करना है message box में message box.show और यहाँ पर पासवर्ड reset successfully तो यह आपका हो गया यहाँ पर अगर ऐसा नहीं होता है तो क्या लेखाएंगे यहाँ पर else block okay else में क्या करेंगे हमें एक message show करना है तो यहाँ पर आगर यहाँ पर आगर तो password जो होगा वो क्या नहीं होगा sit नहीं होगा ठीक है यहाँ पर लिख देते हैं the new password do not match ठीक है so try again अब देख सकते हुए आपका जो change password वाला form है इस form का भी हमने जो background code है ठीक है वो code हमने यहाँ पर कर दिया है coding is क्यों चुकिए है अब हम चलते है form 1 पर जो हमारा form 1 है यह क्या है यह login का है तो अभी हमने login button का click qn पर login का code हमने नहीं किया है तो पहले हम यह कर लेते हैं तो login record करने के लिए सबसे पहले आपको क्या चाहिए आपको चाहिए नेमस्पेस की जोरत पड़ेगी system.data.sqlclient इसके बाद हमें पढ़ेगा system.data यह दो नेमस पर जोरत पड़ेगी तो यहां पर हमने दे दिया है अब क्या करेंगे button के क्लिक्मेंट पर आएंगे तो तो सबसे पहले चलेंगे change password पर जो हमने यहां पर database का code लिखा हुआ है यह हम दोनों copy कर लेते यहां तक इसे मैंने copy किया चलेंगे हम form1 पर login बटन पर और यहां पर हमने इसे paste कर दिया तो connection वाला सेम है बट यह जो query वाला देख रहो ना query वाला में change करना पड़ेगा तो query हमें आ से change करेंगे यहां से रा जाते है इसे query में तो इसमें कुछ कुछ चीजे हम रहने देते हैं तो ज select क्या करना है select star सब कुछ select करना है कहां से tbl forget password से अब यहां पर क्या लेगाएंगे where condition where अब यहां पर हम आ जाते हैं its where के बाद ओके तो इसको हटा लेते हैं where जो आपका user email होगा यह कहां से आएगा is equal to single quotation double quotation and double plus ठीक है यह होगा where user name is equal to a and password is equal to यह आपका its password तो आपको column name आपको ध्यान से देखना है जो आपने इस table में दिया होगा वही column name आपको यहां पर भी देना है तो capital P है पास्वड में तो आप यह चीज देखेंगे तो इस पास्वड तो पी हो गया यहां पर यहां पर आपको पास्वड देना है तो इमेल कहां से आएगा सब्सक्राइब यहां यहां पर आएगा lg देखेंगे तो यहां से याब यहां पर देना है it's a txt password dot text okay तो हम इसे save कर लेंगे यहाँ पर हमारी query जो है ready हो चुगी है connection यहाँ पर होगा open connection open होने के बाद हम यहाँ पर create करेंगे it's a data table का एक object create करेंगे dt is equal to new data sorry okay dt is equal to new आपका है data table okay तो data table का उप्यूट किया अब इस के बाद okay अब हम एक काम यह करना यह जो अपने SQL कमांड किया है इसको SQL कमांड ना करके इसे हम क्या कर देते है SQL it's a data adapter कर देते हैं ठीके okay अब यही SQL data adapter यहां से copy करेंगे यहां पे हम paste कर देते हैं ठीके perfect इसे हम cmd जो है ना cmd ना करके इसे ही कर देते हैं adp SQL data adapter ठीके यह मने copy किया अब यहां पी क्या लिखेंगे adp.fill एक fill method होगा इसकी help से हम dt को कर देंगे fill यहां पे okay अब क्या करेंगे लगाएंगे if condition if अगर आपका dt.rose dot count okay count is greater than zero तो इसका मतलब क्या है कि वो username पासवर्ट available है login करते वक्त ठीके तो अब क्या लगाएंगे यहां पे लगाएंगे message box dot show और यहां पे क्या लिखेंगे login successful और अगर ऐसा नहीं होता तो लगाएंगे इसका और इस पार्ट और इस पार्ट में हम सिर्फ message box शो करेंगे और यहां पे यह दिया मैंने message box इस message box में हम देदेंगे login fail ठीक है या फिर हम देदेंगे इस एरर ऐसा कुछ try again ओके ठीक है तो यहां पर अभी क्या हो गया अभी के लिए मैंने सारा जो है वो मैंने यहां पर create कर लिया है ठीक है तो login का हो गया सब कुछ हो चुका है अब मैं क्या करने वाला हूँ run but run करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दू यहां पर जो आपका send OTP है और यहां पर जो मैंने यह email दिया है कहां गया its email ID ओके यह जो email ID है इस email ID का password मैं यहां पर इंटर करूँगा ठीक है यह password इंटर करूँगा और यह password में आपको शो नहीं करूँगा और आप यहां पर करना है आप यहां पर अपना email लिखना Gmail का जो account है वो आप यहां पर दे देना और उसका जो real password है वो आप यहां पर दे देना ठीक है यह आपको यहां पर आना है यहां पर आपको एक email आपको देना है ठीक है email आपको देना है its कौन सा email दे दें यहापर तो एक मेरे पास email है मैं उस email पर चलोगा its b-b-l-l-u तो यहां पर मैंने दे दिया अपना एक email और उसका पासवर्ट देते हैं 123 ओके तो यहां पर आपको जो क्या लिखा है मैंने कॉलम का नाम क्या है कोई ने क्वाıktने यूजर इमेल है तो यहां पर आपको कोई ने कोई email देना है जिसके help से वह आपको email भीज सकेगा ठीक है तो यहां पर मैंने दे दिया अपना email आईडी आप करेंगे आपको एक काम यह करना है कि आपको अपने system में internet correct करना है ठीक है तो यहां से मैंने connect कर लिया internet ठीक है तो system को wifi से आपको add कर लेना है जोड लेना है ताकि आपके system में internet की connectivity रहे तभी तो आपका mail जो है जो जा पाएगा ठीक है तो यहां से internet connect हो चुका है अब मैं इसे करता हूँ run सब कुछ सही है यह आगे आपका form login form आ सामने आ चुका है अब देख सकते हो ओके तो अभी क्या करना है मुझे मानलो की password नहीं पता तो forget password पर चलेंगे आपके सामने यह वाले विंडो आ गया अब यहां पर क्या करते है अब क्या करते हैं send करते हैं OTP इस button पर click करेंगे तो OTP अगर हमेरे email पर जाएगा तो क्या हो होगा कि आपका OTP send हो गया है तो क्या करते हैं यहां पर send पर click करते हैं तो जैसे मैंने click किया अब तो वेट करते हैं अगर successfully OTP send हो गया होगा तो यहां पर क्या कह रहा है कि the SMTP server require a secure connection or the client was not authenticated the server response was 5.0 authentically required learn more okay अब दो कि यहां पर क्या OTP तो जा रहा है send हो रहा है ठीक है यहां पर send तो हो रहा है बट problem यह है कि यहां पर SMTP server है इसमें कोई थोड़ी से problem है अब यह problem क्या है मैं आपको बताता हूं यहां पर okay पर click करेंगे okay इसे stop कर देते हैं थोड़ी देर के लिए okay के okay तो गैस यहां पर आपने क्या कर लिए है बहुत अब देशक्ते कि कि आल न कर लिए ka कच कि जब आपने से ऐन कर लिया चैयक जब आपनान hebben बैक चलोगे, ठीक है, security में आप आओगे, security में आने के बाद आपके सामने इस तरह के option दिखेंगे, आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो, let's secure app access इसको आपको on कर लेना है, ठीक है, अब यह on हो चुका है, अब क्या करते हैं, अब हम चलेंगे फिर से अपने video studio मे तो गैस हम इसे run करेंगे फिर से, यहाँ पर मैंने इसे run कर दिया है, forget password पर चलेंगे, अब यहाँ पर आपको देना है email.com, ठीक है, तो मैंने अपना Gmail यहाँ पर दे दिया है, अब send पर क्लिक करते हैं, तो अगर आपका OTP send हो जाएगा, तो आपको एक message सो होगा, तो थो आ wait कर लेते हैं आपे, मेरा email बिल्कुल सही है, okay guys, तो अब देख सकते हो, क्या लिखा है, code send successfully, यानि कि जो मेरा code था, वो successfully चला गया है, मेरे इस वहले email पर, email यहाँ पर open हो रहा है, अब देख सकते हो, यहाँ पर हमारा email जो है, वो open हो गया, अब यहाँ पर देख सकते हो, जो पहला email है, यह अभी आया हुआ है, ठीक है, जब मैं यह वीडियो बना रहा हूँ, और यह भी आया हुआ है, यहाँ पर क्या लिखा है, your OTP was, यहाँ पर देख सकते हो, आपका जो भी OTP है, वो आपको यहाँ पर शोओ हो रहा है, ठीक है, तो अभी सुबह के 4 बच के 12 म हम copy करेंगे, अब इसी code को हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम paste कर देंगे, ठीक है, तो जो भी code है, पेस्ट कर दो, यहाँ पर मैंने paste कर दिया, ठीक है, 980, 2, 001, तो सपोस करो, अगर यहाँ पर मैं यह जो code है, इस code को ना लिखके, कर रेंडमली कोई number यहाँ पर दे देता हू यह दे दिया अब ज़रा से verify पे क्लिक करते हैं तो कहा रहा है wrong code यह code सही नहीं है तो अब हम क्या करते हैं जो हमने code copy किया था वो paste कर देते हैं अब यह वाला code चेक करते हैं यहाँ पे जब मैंने check पे क्लिक किया तो code successfully सही है और इसी वज़े से हम आ गये हैं यहाँ पर यहाँ पर क्या कह रहा है कि enter your new password अब जरा सा एक बार हम अपना database open करेंगे तो यहाँ पर यह जो मेरा email है इस email के लिए password क्या है है मेरा 123 है ओके तो अब इसी हमें change करना है तो यहाँ पर मैं देता हूं भाई नया पासवर्ड आपको देना है यह आप कर दो admin कर दो admin 123 कर दो ठीक है यह password कर दो फिर admin 123 यह password कर दो तो मैं क्या कर रहा है यह पर पासवर्ड चेंज कर रहा हूं यह है यह पर निव पासवर्ड और इसे confirm password अब यहाँ पर क्या करेंगे change password पर क्लिक करेंगे यह password reset successfully password हमारा चेंज हो गया ओके पर क्लिक कर लिया अब जरहाँ डेटाबेस में ओपन करेंगे डेटाबेस आ गये ठीक है तो अभी क्या करते हैं इसे हम क्लोज कर देते हैं अभी हमारा जो टेबल यह वाला है इसी को फिर से ओपन करेंगे यह पैड क्लिक करेंगे यहाँ पर edit top 20 ठीक है हम देखते हैं क्या यहाँ पर edit modification हुआ है या नहीं password में तो guys आप देख सकते हो यह है आपका password ठीक है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह admin 123 अब ऐसे ही हम एक और करेंगे यहाँ पर मालो की यह जो आप देख रहे हो इसको हम चेंज करते हैं इसको ह तो यहाँ पर मैंने इसे change कर दिया इसका password यह होगा अब करते हैं अब जरा सा हम यहाँ पर चलेंगे फिर से हम इसे stop कर देते हैं इसे फिर से open करेंगे इसे फिर से open करेंगे और इसे run करेंगे और इस बार हम देखते हैं कि यह जो मैंने email दिया है second वाला उसके लिए यह काम कर रहा है या नहीं अब इसे send करते हैं अब यह OTP इस email ID पर send हो जाएगा तो 123 ओके यहां पर देख सकते हो क्या दे रहा है यहां पर email देख सकते हो दिखा रहा है जो email मैंने दिया थे वो email आपको यहां पर show हो रहा है अब इस email से इस email को आ चुका है क्योंकि जो जहां पर email दे रहे थे वहां पर email आप भेज रहे थे from में from में मैंने इस email का address दिया हुआ है इस वोज़ा से उसकी जो email है वो वापस इसी पर आ गई ठीक है यह एकाउंट था इसी से mail आ भी रही है और इसी को mail जा भी रही है ठ इदा रही है है अब यहां पर आपको क्या देना अपना जो भी code आपने copy किया यह जो पेश्ट करो यह कर दिया ठीक है code आपक़ verify हो गये ver случай अब यहां पर Sver campaign और आप ए तो यहां पर देते है the password पासवर्ड Percy चेंज कर रहे हैं तुम पर change पी किया password आपका चेंज हो गया अब आप database open करो तो database open किया इसको refresh करना है तो ये अब दिसकते हो इसके लिए इसका password यहाँ पर change हो चुका है तो guys ये था आज का tutorial जहाँ पर मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आपको proper login करना है और आपको code send करना है ठीक है और password को change करना है so guys कैसा लगा आपको ये वीडियो वीडियो पसंद है तो आपको क्या करना है आपको अमारे चैनल को करना है subscribe वीडियो को share करना है दोस्तों तक और आपको जो भी सुझा हो आपको में कमेंट पर बदा सकते हो तो guys मिलते हैं आपसे नए वीडियो में सब तक के लिए take care and bye bye